हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं शैलेंद्र, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से यूट्यूब पर अपने सेशन में। दोस्तों, पिछली क्लास में हम लोगों ने Cell Biology के डिफरेंट मॉडल्स के विषय में स्टडी किया था और इससे पहले की जो हमारी क्लास थी उसमें हम लोगों ने सेल मेम्ब्रेन्स के जो बायोमोलिक्यूल्स हैं उसके विषय में हमने डिटेल से सीखा था। तो आज हम लोग डील करेंगे Membrane Fluidity और Membrane Transport। तो दोस्तों, अधिक समय न लेते हुए चलते हैं अपने टॉपिक पर। ये है मेरे रेफरेंसेस जहाँ से मैंने सारा कंटेंट लिया हुआ है। फर्दर नॉलेज के लिए आप इसको देख सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं Membrane Fluidity की। क्या है Fluidity? दोस्तों, Fluidity को समझने के लिए आप ये समझ लीजिए कि हमने पिछली क्लास में आपको बताया था कि जो Plasma membrane होती है वो डायनामिक नेचर की होती है। डायनामिक नेचर का मतलब ये है कि जो मेम्ब्रेन लिपिड है या मेम्ब्रेन प्रोटीन है, ये अपने स्थान से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ये मूव करते रहते हैं, ये फिक्स नहीं रहता, स्टेबल नहीं रहते, इसमें कुछ ना कुछ उथल पुथल होता ही रहता है। ठीक है, तो Plasma membrane में जो इस प्रकार जो उथल पुथल होता रहता है, इनका जो ट्रांसलोकेट होता रहता है Plasma membrane के लिपिड का या प्रोटीन्स का, इसको ही कहते हैं मेम्ब्रेन की Fluidity। दोस्तों, मेम्ब्रेन की Fluidity को कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो मेम्ब्रेन की Fluidity को रेगुलेट करते हैं। उसमें कुछ एक्सटर्नल फैक्टर आ जाता है, कुछ इंटरनल फैक्टर होते हैं। एक्सटर्नल फैक्टर की बात करें तो टेम्परेचर आ जाता है। दोस्तों, आप टेम्परेचर में देखेंगे, टेम्परेचर जो है जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे जो है मेम्ब्रेन की Fluidity जो है बढ़ती चली जाएगी। दोस्तों, आप इस इमेज को देख रहे हैं, ये इमेज हमने लिया है molecular cell biology by Harvey Lodish से। तो इसमें आप देख रहे होंगे कि ये है नॉर्मल टेम्परेचर पे लिपिड देख रहे हैं कितना बढ़िया है, इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, मतलब ये अपने स्थान पर बिल्कुल फिक्स हुए हैं। ठीक है, अब आप ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा, ठीक, तो आप इसमें देखिए आज जो हाइड्रोफोबिक टेल है किस तरह अस्त व्यस्त हो गए हैं, किस तरह इसमें हलचल हो रही है, ठीक, कितना इसकी मूवमेंट बढ़ गया है। तो मतलब यही है कि कहने का तात्पर्य यह है कि जो जैसे जैसे मेम्ब्रेन का टेम्परेचर बढ़ाओगे, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे मेम्ब्रेन की जो Fluidity है वो बढ़ती जाएगी। ठीक है, आप यह कह सकते हैं कि जो मेम्ब्रेन की Fluidity होती है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ठीक दोस्तों, इसके बाद आता है स्फिंगोफॉस्फोलिपिड। दोस्तों, स्फिंगोफॉस्फोलिपिड की कहानी यह है कि हमने आपको बताया था कि जो मेम्ब्रेन लिपिड होती है उसमें कुछ फास्फोलिपिड ऐसे होते हैं जो स्फिंगोसिन डेरिवेटिव होते हैं, जिनको हम स्फिंगोफॉस्फोलिपिड कहते हैं। स्फिंगोफॉस्फोलिपिड में भी दो चीज होता है, एक पोलर हेड होता है, ठीक है, और दूसरा नॉन पोलर टेल होता है। ठीक, ये क्या है, टेल है। जो स्फिंगोफॉस्फोलिपिड होता है उसके टेल होती है छोटी, टेल छोटी होती तो ये स्फिंगोफॉस्फोलिपिड Plasma membrane में जहां जहां जुड़ेगी वहां वहां इसके शॉर्टर टेल की वजह से कुछ गैप बन जाएंगे, कुछ गैप क्रिएट होंगे। इन गैप को कहते हैं वॉइड्स। जितने ज्यादा इन वॉइड्स बनेंगे उतनी ज्यादा मेम्ब्रेन की Fluidity बढ़ेगी।
ठीक है, मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि जो स्फिंगोफॉस्फोलिपिड है वह भी मेम्ब्रेन की Fluidity को इंक्रीज करती है। Plasma membrane में जितनी ज़्यादा स्फिंगो, स्फिंगोफॉस्फोलिपिड होगी, जितनी, जितनी अधिक क्वांटिटी में मेम्ब्रेन की Fluidity जो है उतनी ही अधिक होगी। आप ये कह सकते हैं कि जो स्फिंगोफॉस्फोलिपिड होती है वो मेम्ब्रेन की Fluidity के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ठीक है, बात करते हैं डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन की। अनसेचुरेशन या सेचुरेशन Plasma membrane की Fluidity को कैसे इफेक्ट डालता है, यह समझाने से पहले हम आपको यह बता दें कि सेचुरेशन और अनसेचुरेशन क्या है। दोस्तों आपको पता है कि जैसे ये कार्बन चैन होती है, मान लीजिए समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ये कार्बन चैन है दोस्तों, इसमें सारे सिंगल बॉन्ड हैं, तो आप इसको यह कह सकते हैं यह कैसा हाइड्रोकार्बन है, यह एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। अगर इसमें सिंगल बॉन्ड के साथ डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आ जाए चैन में, कार्बन की चैन में, तो इसको हम कहेंगे अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। ठीक, इसको क्या कहेंगे, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब आप देख, अब आप देखेंगे जो कि मेम्ब्रेन लिपिड होती है उसमें दो चीज होता है, आपको बताया जा चुका है, एक पोलर हेड होता है, ठीक, और दूसरा नॉन पोलर टेल होता है। टेल में क्या होता है कि फैटी एसिड चैन होते हैं, ठीक, ये चैन कैसे बनी होती है, कार्बन की बनी होती है। ये फैटी एसिड चैन में अगर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, अगर ये जो मेम्ब्रेन की चैन है अगर इसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है या ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो ये, ये डबल बॉन्ड चैन में जितना अधिक प्रेजेंट होगा, ठीक है, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड जितना अधिक प्रेजेंट होगा, मेम्ब्रेन की Fluidity उतनी ही ज्यादा बढ़ जाएगी। ठीक, अगर यही मेम्ब्रेन के बॉन्ड में, अगर मेम्ब्रेन की चैन में आप ये देखेंगे फैटी एसिड चैन में क्या होता है, अगर सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड नहीं है, सिंगल बॉन्ड है, तो क्या होगा कि ये सिंगल बॉन्ड ज्यादा स्टेबल होती है। ठीक, तो इसलिए मेम्ब्रेन की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। इस वजह से जब स्टेबिलिटी बढ़ जाती है तो ये कह सकते हो कि मेम्ब्रेन की Fluidity जो है फिर कम हो जाती है। ठीक, इसका निष्कर्ष यह निकला कि फैटी एसिड की चैन में अगर, अगर अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, ठीक, अगर इस फास्फोलिपिड में अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है तो आप यह कह सकते हैं कि मेम्ब्रेन की Fluidity जो है अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। जितना ज्यादा अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होंगे या जितना ज्यादा डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड होंगे, मेम्ब्रेन की Fluidity उतनी ही ज्यादा बढ़ जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं लेंथ ऑफ कार्बन चैन। दोस्तों जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि फैटी एसिड में क्या होता है कि एक पोलर हेड होता है, दूसरा टेल होता है, ठीक। अब टेल की कहानी यह है कि टेल इसके जो ये फैटी एसिड चैन जो है, ये जितने कार्बन की लंबी होगी, जितने कार्बन लंबी होगी, ठीक है, जो मेम्ब्रेन लिपिड होती है, ठीक है, उसमें कार्बन चैन जितनी लंबी होगी, मेम्ब्रेन की Fluidity जो है उतनी ही डिक्रीज होगी। आप ये कह सकते हैं कि कार्बन चैन जो है ये मेम्ब्रेन की Fluidity को ठीक इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक। अगला है कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल में दोस्तों आपको बताया जा चुका है कि जो स्फिंगोफॉस्फोलिपिड होता है इसके फैटी एसिड चैन छोटी होती है। इसकी चैन कैसे होती है? छोटी होती है। ये जहां जहां जुड़ता है Plasma membrane में, जहां जहां जुड़ता है वहां वहां वॉइड्स बन जाते हैं, कुछ गैप बन जाते हैं। इन गैप को कहते हैं वॉइड्स। अगर इन वॉइड्स को, ठीक, इन वॉइड्स को फिल करता है कोलेस्ट्रॉल, अगर इन वॉइड्स को कोलेस्ट्रॉल फिल कर देगा, ठीक, तो क्या होगा कि मेम्ब्रेन की रिजिडिटी बढ़ जाएगी। रिजिडिटी बढ़ने का मतलब यह है कि मेम्ब्रेन की Fluidity कम हो जाएगी। तो मतलब यह है कि मेम्ब्रेन में जितना अधिक कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट होगा, मेम्ब्रेन की Fluidity जो है उतनी ही कम होगी, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल जितना ज़्यादा होगा मेम्ब्रेन की Fluidity उतनी ही कम होगी। तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो कोलेस्ट्रॉल होता है ये मेम्ब्रेन की Fluidity के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक। दोस्तों इसके बाद एक और फैक्टर आ जाता है जिसको कहते हैं कि सिस और ट्रांसफेज। सिस और ट्रांसफेज जो है मेम्ब्रेन की Fluidity पे कैसे इफेक्ट डालता है, इसको समझने से पहले हम आपको सिस और ट्रांसफेज को थोड़ा सा बता दें। दोस्तों ये कार्बन है, ये दूसरा कार्बन है, दोनों डबल बॉन्ड जुड़े, ये इससे जुड़ा हुआ आर ग्रुप ये है, इससे जुड़ा हुआ आर ग्रुप ये है, और ये एक हाइड्रोजन जुड़ा है, ये हाइड्रोजन जुड़ा है। आर ग्रुप होता है हैवी, ठीक, ये बल्कि ग्रुप होते हैं दोनों। अगर ये दोनों सेम साइड में हो, ठीक है, इस प्रकार की कंडीशन को कहते हैं सिस फेज, ठीक। अगर यही आर ग्रुप, ठीक, एक आर ग्रुप इधर है, एक और दूसरा आर ग्रुप इधर है, दोनों अपोजिट दिशा में हो जाए, अपोजिट डायरेक्शन में हो जाए, इसको हम कहेंगे ट्रांस फेज। क्या कहेंगे इसको? इसको कहेंगे ट्रांस फेज कहेंगे। दोस्तों अब देखेंगे कि सिस और ट्रांस मेम्ब्रेन की Fluidity पे कैसे असर डालते हैं। दोस्तों आपको पता है कि जो सिस फेज होता है इसमें आर ग्रुप दोनों बल्कि ग्रुप हैं। अगर ये दोनों ग्रुप एक साइड रहेंगे, ठीक है, फैटी एसिड चेन में अगर दोनों एक साइड रहेंगे, ये इनके बीच में स्टीयरिक हिंड्रेंस बढ़ जाएगा, ठीक है। स्टीयरिक हिंड्रेंस मतलब टकराव इनमें ज्यादा होगा। दो बल्कि ग्रुप जब एक ही दिशा में रहेंगे, एक साथ रहेंगे, तो क्या होगा, आपस में टकराव होगा। जब टकराव होगा तो मेम्ब्रेन की स्टेबिलिटी क्या होगी, कम हो जाएगी, Fluidity बढ़ जाएगी। अगर यही दोनों आर ग्रुप बल्कि ग्रुप अगर अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तब क्या होगा कि स्टीयरिक हिंड्रेंस का चांस ही नहीं होगी, टकराव होगा ही नहीं, तो क्या होगा कि मेम्ब्रेन की स्टेबिलिटी जो है बढ़ जाएगी, Fluidity डिक्रीज हो जाएगी। आप इसको इस प्रकार भी समझ सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये क्या है, ये कार्बन चैन है हमने बना दी, ठीक, और इससे जुड़ा हुआ ये है।
डबल बॉन्ड और ठीक, ये कार्बन चैन है और ये डबल बॉन्ड है। अब आप देख रहे हैं कि दोनों बल्कि ग्रुप कैसे हैं, एक साइड में है, एक साइड में है तो मतलब इनमें क्या होगा, स्टीरिक हिंड्रेंस होगा, ये टकराव होगा, तो ये क्या होगा कि इनकी स्टेबिलिटी जो है कम हो कम हो जाएगी और Fluidity बढ़ जाएगी। अगर यही आर ग्रुप एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है, ऐसे हैं, अगर ये अपोजिट डायरेक्शन में है तो अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन होंगे तो इनमें क्या होगा, स्टीरिक हिंड्रेंस के चांसेस नहीं होंगे, टकराव नहीं होगा, तो क्या होगा, स्टेबिलिटी जो है बढ़ जाएगी। ठीक है, स्टेबिलिटी बढ़ने का मतलब ये है कि मेम्ब्रेन की Fluidity कम हो जाएगी। तो दोस्तों ये था मेम्ब्रेन की Fluidity. अब बात करेंगे मेम्ब्रेन्स के मूवमेंट में। दोस्तों मेम्ब्रेन्स में तीन प्रकार के मूवमेंट्स होते हैं। मुख्य तौर पे लेटरल मूवमेंट होता है, जिसमें क्या होता है कि फास्फोलिपिड जो है लेटरल मूवमेंट करता है, लेटरल साइड पे। ठीक है, जैसे कि ये फास्फोलिपिड ये कूद के इधर आ जाएगा, ये ये फास्फोलिपिड कूद के इधर आ जाएगी, इस तरह जो है इसमें लेटरल मूवमेंट होता रहता है। इसको ज्ञात करने के लिए एक टेक्निक है जिसे कहते हैं फ्रैप टेक्निक। ठीक है, fluorescent recovery after photo bleaching. ठीक, इस टेक्निक के द्वारा जो है लेटरल मेम्ब्रेन में लेटरल मूवमेंट का पता लगाया गया है। ठीक, इसके बाद आता है रोटेशनल मूवमेंट। तो दोस्तों रोटेशनल मूवमेंट ये होता है कि जो फास्फोलिपिड होता है ये अपने अक्ष पे, अपने ही एक्सिस पे ये घूमता रहता है। ठीक, इस प्रकार का जब मूवमेंट होता है तो उसको कहते हैं रोटेशनल मूवमेंट। दोस्तों लेटरल मूवमेंट में फास्फोलिपिड ही नहीं बल्कि प्रोटीन्स भी मूव करते हैं। ठीक, अगला अगला आ जाता है फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट। दोस्तों फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट ये दो प्रकार के मूवमेंट है। एक पहले हम फ्लिप को समझ लेते हैं। ये फ्लिप क्या करता है दोस्तों, फ्लिप कैटलाइज होता है एक एंजाइम के द्वारा जिसको कहते हैं फ्लिपेज। फ्लिपेज, ये फ्लिपेज क्या करता है, ये फास्फोलिपिड को नॉन साइटोसोलिक से क्या करता है, नॉन साइटोसोलिक से कहाँ बदल देता है, जो फ्लिपेज एंजाइम होता है ये फास्फोलिपिड को नॉन साइटोसोलिक से साइटोसोलिक पार्ट में मूव करा देता है। और इसमें दो प्रकार की फास्फोलिपिड को विशेष तौर पे मूव कराता है, जिनमें आ जाता है फॉस्फेटिडाइल इथेनोलामाइन एंड फॉस्फेटिडाइल सेरीन। ठीक, ये दो प्रकार के जो है फास्फोलिपिड हैं जिनमें फ्लिप मूवमेंट होता है। ठीक है, एक इसके द्वारा कैटलाइज होता है, फ्लिपेज एंजाइम के द्वारा कैटलाइज होता है। ये क्या करता है, ये फास्फोलिपिड को फॉस्फेटिडाइल इथेनोलामाइन और फॉस्फेटिडाइल सेरीन को नॉन साइटोसोलिक पार्ट से साइटोसोलिक पार्ट में उठा के पटक देता है। ठीक है, मूव करा देता है। इसके बाद आता है फ्लोप। दोस्तों फ्लोप की कहानी ये है।
फ्लोप ये होता है कि ये जिस एंजाइम द्वारा कैटलाइज होता है उसको कहते हैं फ्लोपेज। ये बिल्कुल उल्टा होता है। इसमें आप देखेंगे ये जो है ये फास्फोलिपिड को क्या करता है, साइटोसोलिक से, ठीक, साइटोसोलिक से कहाँ पटक देता है, नॉन साइटोसोलिक में, ठीक है। ये क्या करता है, फ्लॉप, फ्लोपेज क्या करता है, फास्फोलिपिड को साइटोसोलिक पार्ट से नॉन साइटोसोलिक पार्ट में उठा के पटक देता है। इसमें क्या होता है कि ये भी दो प्रकार की दो फास्फोलिपिड को मूव कराता है, जिनमें से आ जाता है फॉस्फेटिडाइल कोलाइन और स्फिंगोमाइलिन। फॉस्फेटिडाइल कोलाइन और स्फिंगोमाइलिन को मूव कराता है, ठीक। दोस्तों फ्लिपेज और फ्लोपेज यानी फ्लिप फ्लॉप ये कैसे होते हैं, ये दोनों ही मूवमेंट कैसे होते हैं, ये एनर्जी डिपेंडेंट होते हैं। मतलब इनके लिए क्या होता है, इनके लिए क्या होता है, एटीपी रिक्वायर होता है। इनके लिए क्या चाहिए, इनके लिए एनर्जी चाहिए, एनर्जी डिपेंडेंट होते हैं। दोस्तों इसके बाद एक और मूवमेंट आता है जिसको हम कहते हैं स्क्रैम्बलेज, ठीक। स्क्रैम्बलेज क्या करता है, स्क्रैम्बलेज क्या कैसा होता है, इसको एटीपी की जरूरत नहीं होती है, नो एटीपी रिक्वायर्ड, ठीक। और दूसरी चीज क्या होता है, इसको फिर जब एटीपी नहीं चाहिए तो इसको क्या चाहिए, ये कैल्शियम डिपेंडेंट होता है, इसको कैल्शियम आयन चाहिए। इसका दूसरा ये, और ये करता क्या है, ये जैसे फ्लिप और फ्लॉप, फ्लिप क्या करता था, नॉन साइटोसोलिक से साइटोसोलिक की तरफ उठा पटकता था फास्फोलिपिड को, और फ्लॉप क्या करता था, फ्लॉप, फ्लॉप करता था साइटोसोलिक से नॉन साइटोसोलिक की तरफ, ठीक। लेकिन स्क्रैम्बलेज क्या करता है, स्क्रैम्बलेज दोनों काम करता है। ये पहला, ये ठीक, ये दोनों काम करेगा। ये फास्फोलिपिड को साइटोसोलिक से नॉन साइटोसोलिक तरफ और नॉन साइटोसोलिक को साइटोसोलिक तरफ जो है ये, ये मूव करा देता है। तो इसका फायदा क्या है दोस्तों, इसका फायदा ये है कि कभी भी जब भी फ्लिप फ्लॉप या किसी मूवमेंट द्वारा या फिर Plasma membrane में कुछ डिफेक्ट हो जाता है, कोई दिक्कत हो जाती है, कुछ फास्फोलिपिड या डिसलोकेट हो जाता है, तो क्या करता है, ये पूरा जो है रन करता है, ये पूरा जो है सेट कर देता है, रीसेट कर देता है, ठीक है। ये सिमेट्री को जो है उसको बनाए रखता है, मेम्ब्रेन की सिमेट्री को मेंटेन रखता है। ये क्या करता है, ये क्या करता है, मेम्ब्रेन सिमेट्री को मेंटेन, मेंटेन द सिमेट्री।
ठीक, ये सिमेट्री को बनाए रखता है। इस प्रकार जो है मेम्ब्रेन्स में जो है ये इस तरह के मूवमेंट्स जो है होते रहते हैं। इसी वजह से कहा जाता है कि मेम्ब्रेन कैसी होती है, Plasma membrane कैसी होती है, डायनेमिक नेचर की होती है। दोस्तों अब बात करते हैं transport across the plasma membrane, यानी कि हम ये देखेंगे कि कोई मॉलिक्यूल्स हो गए, आयंस हो गए या इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हो गया, जैसे वाटर हो गया या ग्लू, या ग्लूकोज हो गया, ये नॉन साइटोसोलिक से साइटोसोलिक पार्ट में कैसे आएंगे। यदि कोई, कोई मॉलिक्यूल, कोई चीज़ यह साइटोसोलिक में अगर ज़्यादा हो गया तो साइटोसोल से सेल, सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस कैसे करेगा, क्रॉस करके बाहर कैसे जाएगा, हम इसी चीज़ को यहाँ पे समझने के लिए प्रयत्न करेंगे। दोस्तों इसके लिए जो है Plasma membrane में दो चीज़ होता है, पहला तो चैनल प्रोटीन होता है और दूसरा होता है कैरियर प्रोटीन। चैनल प्रोटीन की बात करें तो ये क्या होता है कि ये एक तरह का ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन होता है जो एमिनो एसिड के स्पेशल अरेंजमेंट से बनता है। दोस्तों ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन जैसे इसमें है, यहाँ मैं दिया नहीं लेकिन समझाने का प्रयत्न करता हूँ, आप समझने की कोशिश कीजिएगा। ये क्या है, Plasma membrane है। ठीक, Plasma membrane में दोस्तों आपने ये देखा था कि आउटर सरफेस पे क्या होता है, ये होता है हाइड्रोफिलिक हेड होता है जिसे पोलर हेड भी कहते हैं, और उसमें क्या होता है कि हाइड्रोफोबिक टेल होते हैं, नॉन पोलर टेल होते हैं। ठीक, अब आप देखेंगे कि जो, जो ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन होता है, आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि ये स्पेशल अरेंजमेंट क्या है। दोस्तों अब आप ये देखिए कि ये कैसा है, ये पोलर नेचर का है, ठीक, ये कैसा है, ये नॉन पोलर है। प्रोटीन कैसे जुड़ेगा, प्रोटीन में यहाँ पर कुछ इस ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन में यहाँ पर कुछ ऐसे पोलर एमिनो एसिड होंगे तभी तो वो पोलर हेड से जुड़ पाएंगे। उसी प्रकार यहाँ पर भी इस, इस रीजन में भी कुछ ऐसे नॉन पोलर एमिनो एसिड होंगे, इसलिए तभी वह नॉन पोलर इसके फास्फोलिपिड के नॉन पोलर टेल से जुड़ पाएंगे। उसी प्रकार यहाँ पर भी होगा, कुछ पोलर प्रोटीन होंगे वो जो वो पोलर हेड से जुड़ पाएंगे। इस प्रकार क्या होता है कि एक स्पेशल अरेंजमेंट होता है जिसके माध्यम से ये प्रोटीन जो होती है, ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन जो होती है, Plasma membrane में पूरी तरह से धंसी हुई रहती है, स्टेबल रहती है। ठीक है दोस्तों, अब ये प्रोटीन्स करती क्या है, ये प्रोटीन जो होती है ट्रा-, ये मॉलिक्यूल्स का या आयंस का ट्रांसपोर्ट में हेल्प करती है, ट्रांसपोर्ट करती है। इसमें समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें जो चैनल प्रोटीन होता है, ये जो चैनल प्रोटीन होता है ये क्या करता है, ये सिर्फ आयंस का ट्रांसपोर्ट करता है। जैसे कि इनऑर्गेनिक आयंस की बात करेंगे, ये जो चैनल प्रोटीन है ये केवल इनऑर्गेनिक आयंस को ट्रांसपोर्ट करेगा। जैसे कि बात करते हैं सोडियम आयन का या पोटेशियम आयन का या क्लोराइड आयंस का, ठीक, ये आयंस का ट्रांसपोर्ट करेगा। और ये चैनल जो होता है हमेशा ओपन नहीं रहता है, ठीक, ये जब इसको सिग्नल मिलेगा तब ये ओपन होगा, अपना काम करेगा, इसके बाद बंद हो जाएगा। ये जो चैनल प्रोटीन होता है ये बहुत फास्ट, ये बहुत आयंस का बहुत फास्ट ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है, ये बहुत फास्ट जो है ट्रांसपोर्ट करता है। और इसमें दो चीज होता है, पहला होता है गेटेड, ठीक, और दूसरा हो सकता है नॉन गेटेड।
गेटेड चैनल की कहानी ये है कि इनको कोई स्पेसिफिक चैनल सिग्नल मिलेगा, ठीक है। गेटेड चैनल ऐसे चैनल्स होते हैं जिनको कोई स्पेसिफिक सिग्नल मिलेगा तब ये ओपन होंगे, अन्यथा ओपन नहीं होंगे, ठीक है। और नॉन गेटेड चैनल ऐसे होते हैं जो कि इनको ओपन होने के लिए कोई स्पेसिफिक सिग्नल की जरूरत नहीं होती है। गेटेड चैनल की बात करें कि जैसे इसमें वोल्टेज गेटेड चैनल होता है जो Plasma membrane में वोल्टेज डिफरेंस की वजह से ओपन होता है। कुछ लिगेंड गेटेड चैनल होते हैं, आयन गेटेड चैनल होता है, इसी तरह मैकेनिकल गेटेड चैनल होता है जो कि कोई मैकेनिकल स्ट्रेस होता है जब सेल पे तब वो ओपन होता है, ठीक है। इसी, इसी तरह न्यूक्लियोटाइड गेटेड चैनल होता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हम कैरियर प्रोटीन के। दोस्तों कैरियर प्रोटीन भी एक तरह का ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन होता है जो कि चैनल प्रोटीन की अपेक्षा ये स्लो काम करता है और ये आयंस एंड सॉल्यूट, आयंस और सॉल्यूट दोनों का ट्रांसपोर्ट करता है। और ये चैनल प्रोटीन की अपेक्षा ये कैसा काम करता है, ये थोड़ा स्लो काम करता है, ठीक है, ये बहुत स्लो जो ट्रांसपोर्ट करता है। और ये तीन प्रकार का होता है, uniport होता है, Symport हो सकता है, एंटीपोर्ट हो सकता है। uniport की कहानी यह है, जब, जब कैरियर प्रोटीन, एस कैरियर प्रोटीन से जब एक सॉल्यूट एक ही दिशा में आएगा, ठीक, कोई एक सॉल्यूट जो है जब एक ही दिशा में आएगा उसको हम कहेंगे uniport. एक टाइम में सिर्फ एक ही सॉल्यूट जो है मेम्ब्रेन को क्रॉस करेगा, ठीक। और Symport की कहानी है दोस्तों, इसमें सॉल्यूट वन हो गया और ये सॉल्यूट टू हो गया, दोनों सॉल्यूट एक ही दिशा में, ठीक, एक ही दिशा में और एक साथ आएंगे। इसको, इस कंडीशन को कहते हैं, क्या कहते हैं, Symport कहते हैं, ठीक है। और दूसरा होता है एंटीपोर्ट। एंटीपोर्ट में दोस्तों क्या होता है कि इसमें एक सॉल्यूट अंदर आता है नॉन साइटोसोलिक से साइटोसोलिक पार्ट में, और दूसरा सॉल्यूट क्या होता है साइटोसोलिक से नॉन साइटोसोलिक पार्ट में वापस जाता है। तो इस कंडीशन को कहते हैं एंटीपोर्ट।